नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से Self Made Tutorial में आपका स्वागत है। आज की क्लास में मैं P.G क्लास के विद्यार्थियों के लिए Historiography पेपर लेकर आई हूँ। P.G क्लास के विद्यार्थी जो हैं आज पढ़ेंगे Historiography, जिसमें Historiography पेपर में आप लोग पढ़ रहे हैं चैप्टर इतिहास का अन्य सब्जेक्टों के साथ संबंध। इस सिलसिले में आज है सीरीज छठा। इस छठे सीरीज में आप पढ़ेंगे Relation of History with Sociology, यानी इतिहास का समाजशास्त्र के साथ संबंध। समाजशास्त्र के साथ इतिहास का क्या संबंध है, इसके बारे में हम चर्चा करेंगे। इसके अगर जो विद्यार्थी नए नए इस वीडियो को सुन रहे हैं उनको बता दूं कि मैं Historiography पेपर का यूनिट वन जो है, जिसमें प्रकृति, इतिहास की प्रकृति, इतिहास के अर्थ और संकल्पना, अवधारणा, इतिहास के प्रकार, इससे रिलेटेड बहुत सारे वीडियो मैं अपने चैनल पे अपलोड कर चुकी हूँ। और यूनिट दो से है इतिहास के अन्य सब्जेक्टों के साथ संबंध, इस सिलसिले में मैं चार पांच सीरीज मैं अपलोड कर चुकी हूँ। आप मेरे चैनल पे देख सकते हैं, प्ले लिस्ट में जाके देख सकते हैं। तो मैं स्टार्ट करती हूँ इतिहास का समाजशास्त्र के साथ संबंध। समाजशास्त्र के संबंध में हम ये कह सकते हैं कि इतिहास और समाजशास्त्र एक दूसरे के पूरक हैं। इतिहास में समाजशास्त्र का और समाजशास्त्र में इतिहास का वर्णन किया जाता है। एक दूसरे के बिना एक दूसरे का कोई अस्तित्व नहीं है। इतिहास प्रायः किसी न किसी समाज का ही होता है। यदि समाज न होता तो इतिहास का निर्माण भी असंभव था। जैसे मैं पहले ही बता चुकी हूँ, अन्य विषयों की तरह इतिहास का भी समाजशास्त्र के मध्य घनिष्ठ संबंध है। दोनों के अध्ययन का विषय समाज में निवास करने वाला मानव है, परंतु दोनों के बीच मानव के प्रति पहुंच में अंतर है। सामाजिक इतिहास के अंतर्गत हम मनुष्य एवं समाज की विभिन्न संस्थाओं एवं समस्याओं का अध्ययन करते हैं। सामाजिक इतिहास के अंतर्गत जो मानव जीवन का अत्यंत महत्वपूर्ण पहलू है। व्यवहारिक पद्धति का वर्णन करने के लिए समाजशास्त्र को इतिहास की और इतिहास को समाजशास्त्र की आवश्यकता है, ताकि समाज की वास्तविक स्थिति को लोगों के सम्मुख प्रस्तुत किया जा सके। ये तो लिखते समय थोड़ी सी इतिहास और समाजशास्त्र के बीच के पृष्ठभूमि के रूप में लिखा गया है। अब इसके संबंध में इतिहासकारों, अनेक इतिहासकारों ने अपने अपने विचार प्रकट किए हैं। यहाँ मैं सात आठ इतिहासकारों के विचारों को मैंने यहाँ पे टैग किया हुआ है। आप यदि क्वेश्चन बनाएं, हो सकता है आप में कोई लॉन्ग क्वेश्चन आए या शॉर्ट क्वेश्चन आए, आप उसी के अनुसार जो आपको जिन इतिहासकार का विचार आपको ज़्यादा बेटर लगे, आप पर डिपेंड करता है, वो आप टैग कीजिए अपने क्वेश्चन पेपर में, आंसर शीट में।
ओके, तो यहाँ कुछ इतिहासकार हैं, मैं एक एक करके इतिहासकारों के विचारों को यहाँ आपको बताऊंगी। इसलिए भी हमने ऐसा लिखा है कि ये क्वेश्चन आपके ऑब्जेक्टिव में भी पूछ सकता है। अगर होगा कि टैनबी ने समाजशास्त्र के बारे में, इतिहास और समाजशास्त्र के संबंध के बारे में क्या कहा है, तो आप लिख सकते हैं, या ये विचार किन का है, इस तरह भी आप क्वेश्चन कंप्लीट कर सकते हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं। टैनबी के अनुसार समाज वह कण है जिसके आधार पर इतिहास लिखा जाता है। इतिहास के अंतर्गत हम केवल व्यक्ति अथवा राष्ट्र का ही अध्ययन नहीं करते, अपितु समाज का, जो इतिहास के अभिन्न अंग है, का भी अध्ययन करते हैं। इमाइल दुर्खिम। इमाइल दुर्खिम ने ऐतिहासिक तथ्यों के संदर्भ में संक्षिप्त प्रयोगात्मक तुलनात्मक पद्धति को अपनाया है और इस पद्धति के द्वारा वह इतिहास और समाजशास्त्र को एक दूसरे के काफी निकट ला दिया है। काम्टे के अनुसार, इतिहासकार काम्टे, उन्होंने कहा है कि इतिहास सामाजिक भौतिक शास्त्र है। इसके अंतर्गत मानवीय व्यवहार के समान नियमों का अध्ययन होता है। रेनियर, इतिहासकार रेनियर का कहना है कि सामाजिक इतिहास आर्थिक इतिहास की पृष्ठभूमि है और राजनीतिक राजनीतिक इतिहास की कसौटी है। ट्रेवेलियन का मत है कि सामाजिक इतिहास के अभाव में आर्थिक इतिहास मरुस्थल और राजनीतिक इतिहास पंगु हो जाता है। अच्छी है ट्रेवलियन ने मत तो मैं एग्री करती हूँ कि सामाजिक इतिहास के अभाव में आर्थिक इतिहास मरुस्थल और राजनीतिक इतिहास पंगु हो जाता है। बी शेखली का कहना है कि समाजशास्त्र का विकास सामाजिक इतिहास के परिप्रेक्ष्य में हुआ है। Professor E H Carr. Professor E H Carr ने समाजशास्त्र और इतिहास के संबंध के संदर्भ में लिखा है कि समाजशास्त्र को यदि इतिहास के समान इतिहास के सामान्य अध्ययन का एक महत्वपूर्ण क्षेत्र बनना है, तब उसे निश्चय स्वयं को अद्वितीय और सामान्य के मध्य संबंधित रहना चाहिए, परंतु साथ ही उसे सक्रिय बनना चाहिए और केवल वर्तमान समाज का ही नहीं अपितु सामाजिक परिवर्तन और उत्थान का भी अध्ययन प्रस्तुत करना चाहिए। जिसके लिए मैं यह कहूँगा कि यानी कि ई एच कार ने कहा है कि ई एच कार यह कहेंगे कि जितना ही सामाजिक इतिहास बनता है उतना ही ऐतिहासिक समाज का निर्माण होता है, जो दोनों के लिए श्रेष्ठ है। इसीलिए दोनों के मध्य सीमा और आवागमन के मार्ग को सदैव खुला रखना होगा। ई एच कार यदि आप कभी लिखे तो ई एच कार की ये टिप्पणी जरूर लिखे, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है।
अब एक इतिहासकार है एच बर्ने, इन्होंने लिखा है कि सामूहिक जीवन में कारणों और परिणामों दोनों का उल्लेख किया है। यह एक मूलभूत सामाजिक विज्ञान है और एकमात्र विषय है जो सामाजिक प्रक्रिया का सामान्य दृष्टिकोण एवं कारकों को प्रस्तुत करने की आशा करता है। चूँकि इतिहास कोई तुच्छ भाग नहीं जिसके द्वारा वह समूह की आर्थिक, राजनीतिक, सैनिक, आध्यात्मिक, धार्मिक दशाओं और परिस्थितियों के वर्णन के लिए प्रतिबद्ध हो। यह स्पष्ट है कि इतिहासकार की दृष्टि एवं सही वर्णन की क्षमता भौतिक रूप में उसके समाजशास्त्र के प्रारंभिक सिद्धांतों के कारण बढ़ जाती है। इतिहास और समाजशास्त्र के संबंध में हम कह सकते हैं कि समाज में परिवर्तन होने पर ही राजनीति में परिवर्तन होता है। एकदम सही है कि समाज में परिवर्तन होता है तो राजनीति में परिवर्तन होता है, लेकिन समाज में जो परिवर्तन होता है वो दिखता नहीं है, लेकिन जब राजनीति में परिवर्तन होता है वो दिखता है। अब थोड़ा सा अलग विचार देते हुए हम देखेंगे, एक दूसरे पहलू पर ध्यान देंगे कि रामानंद, कबीर, नानक, चैतन्य आदि समाज सुधारकों और राजा राम मोहन राय, महात्मा गांधी, दयानंद सरस्वती, जवाहरलाल नेहरू, जयप्रकाश नारायण, लोहिया आदि सामाजिक राजनीतिक व्यक्तियों के कार्य उक्त दोनों ही शास्त्रों से संबंध है। यानी दोनों शास्त्र कौन कौन? सामाजिक शास्त्र से भी, समाज शास्त्र से संबंधित है और इतिहास से भी संबंधित है। इसीलिए इनके विचारों को, उनके कथनों को, इनके कार्यों को हम समाजशास्त्र में भी पढ़ते हैं और इतिहास में भी पढ़ते हैं और उन पे, उनके पारस्परिक संबंधों को भी स्पष्ट करते हैं। उपयुक्त तथ्यों के आधार पर हम कह सकते हैं कि इतिहास और समाजशास्त्र एक दूसरे से घनिष्ठता से जुड़े हुए हैं और एक दूसरे के बिना इनका कोई अस्तित्व नहीं है। तो इस तरह से आप लोगों ने देखा, पढ़ा और हमें जरूर बताएं कि आपको ये वीडियो कैसा लगा और अच्छे से आप इसको नोट कर लें, जिससे आपके लॉन्ग क्वेश्चन और शॉर्ट क्वेश्चन और ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन भी इससे तैयार हो जाए। यदि मैं आपको ऐसे बता रही हूँ तो आपको ये वीडियो कैसा लग रहा है, इसी, इसमें आपको सुधार करना चाहते हो या अपनी कुछ राय या सुझाव देना चाहते हो तो आप कमेंट सेक्शन के माध्यम से अपने राय या सुझाव हमें दे सकते हैं। और आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो आप ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने साथियों के बीच, अपने फ्रेंड के बीच, जिससे उन्हें भी ये वीडियो मिल सके। और जो मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हों और जल्द से जल्द सब्सक्राइब कर ले, जिससे नए नए वीडियो के नोटिफिकेशन आपको आसानी से मिलते रहे। Thank you, thank you so much इतने पैशन से मुझे सुनने के लिए।